जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल SG STUDY पे। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले Indian Airforce के सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में, किस बार का सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है। और इस बार आप लोग बता दूं कि इस बार का सिलेक्शन प्रोसीजर में एक चीज़ को चेंज किया गया, यानी कि जो हम लोग का सिलेक्शन प्रोसीजर होता था ना, उसमें एक चीज़ को हटा दिया गया जो कि आप लोग के लिए बेनिफिट है। किस चीज़ को हटाया गया वो चीज़ आप लोग इस वीडियो में जानोगे। साथ ही साथ मैं आप सभी को बताऊँगा दोस्तों कि एग्जाम से लेकर ज्वाइनिंग तक का पूरा क्या सफ़र रहने वाला है सिलेक्शन प्रोसीजर के अंदर, वो पूरा एक एक चीज़ को डिटेल में बताऊँगा। और नए कैंडिडेट है उनको ये बात ज़रूर जानना चाहिए, तो आप लोग पूरा वीडियो को देखना और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुंचाना जो कि एयरफोर्स की तैयारी करते हैं और उनको पता ही नहीं कि इस बार का सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले आप जानते हैं एयरफोर्स का सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है। देखो एक्स और वाई दोनों के लिए सिलेक्शन प्रोसीजर सेम होता है, ऐसा नहीं कि एक्स के लिए अलग और वाई के लिए अलग होगा। सबसे पहले देखो कि अगर इसके अंदर आप लोग को सिलेक्शन लेना है तो ऑनलाइन तो फॉर्म डालना ही पड़ता है, ये बात तो आप लोगों को पता होगा। तो सबसे पहले आप लोग को इसके अंदर सिलेक्शन लेना है तो ऑनलाइन फॉर्म आप लोग को डालना है। ऑनलाइन फॉर्म डालते हो उसके बाद आप लोग का ऑनलाइन फॉर्म डालने के बाद लगभग अढ़ाई या तीन महीने बाद आप लोगों को क्या जाता है मेरे भाई, एडमिट कार्ड आता है, ठीक है। और उसके बाद आप लोग का क्या होते हैं, रिटन एग्जाम होते हैं, ठीक है। तो पहला जो आप लोग का टर्म होगा कि इसके सिलेक्शन प्रोसीजर में कि आप लोग का होगा सीबीटी एग्जाम, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है, ऑनलाइन एग्जाम होने वाला है, ठीक है। तो फेज़ वन में आप लोग का एग्जाम होता है। अब थोड़ा बात कर लेते हैं कि एग्जाम में क्वेश्चन किस टाइप के होंगे। तो एक्स में होता है मेरे भाई साइंस के क्वेश्चन, ठीक है, ट्वेल्थ लेवल के, और वाई के अंदर होते हैं नॉन टेक के क्वेश्चन, यानी कि आप लोग एक से लेकर और दसवीं तक के जो भी मैथ वैथ हो गए, जी के वी के हो गए, बाकी English दोनों के लिए सेम होते हैं, ठीक है। तो ये होता है कुछ सिलेबस और इसी टाइप से आप लोग के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये हो गया मेरे भाई क्या कि पहला पहला जो आप लोग को काम करना है सिलेक्शन प्रोसीजर के अंदर वो होगा आप लोग का कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम। उसको अगर आप लोग एग्जाम को पास कर लेते हो, ठीक है, एग्जाम पास कर लेते हो या एग्जाम देते हो, तो एग्जाम के ठीक तीस दिन के अंदर अंदर आप लोगों को क्या दे दिया जाता है मेरे भाई, रिजल्ट दे दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाता है क्या मेरे भाई कि एग्जाम के बाद आप लोग का रिजल्ट आने वाला है। अगर रिजल्ट में आप लोग का नाम होता है तो आप लोग को फिर फेज टू, फेज टू के लिए बुलाया जाएगा। फेज टू के अंदर क्या होता है मेरे भाई, ये चीज़ आप लोग समझिए, ठीक है। फेज टू के अंदर आप लोग का यहाँ पर बहुत सारे चीज़ चलने वाला है। उससे पहले मैं आप लोग को छोटी सी जानकारी दूंगा। तो अभी हम बात करने वाले हैं एयरफोर्स की बेस्ट बुक, क्योंकि चक्षु पब्लिकेशन के बुक को मैंने खुद देखा है, बहुत ही अच्छी बुक है, लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न पे कवर किया गया बुक को और बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन डाले गए हैं। सारे यहाँ पर क्वेश्चन मिल जाएंगे, आप लोग देख सकते हो क्वेश्चन को भी। इसके अलावा मेरे भाई अगर आप एयरफोर्स के बुक के साथ साथ प्रैक्टिस सेट लेना चाहते हो तो प्रैक्टिस सेट भी इनकी है, प्रैक्टिस सेट को भी जरूर लेना, उससे और अच्छा आप लोग का प्रैक्टिस हो जाएगा, ठीक है। तो सभी बुक का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, फटाफट जाइए और बुक को बाई कीजिए और अपना प्रिपरेशन है वो बेहतर बनाइए मेरे भाई लोग।
तो मेरे भाई आप लोग को बता दूं यहाँ पे कि उसके बाद जो आप लोग का चलेगा ना वो चलेगा फिजिकल फिटनेस टेस्ट, यानी कि आप लोग का होने वाला है एग्जाम के ठीक रिजल्ट आता है ना उसके लगभग मान लो कि 20 से 25 दिन बाद आप लोग का क्या हो जाता है मेरे भाई, 20 से 25 दिन बाद आप लोग का फिजिकल हो जाता है। फिजिकल में वही आप लोग का रनिंग वनिंग होता है, ठीक है, ये सब चीज़ होता है। इस पर ऑलरेडी वीडियो बना रखा हूँ तो जाके देख लेना। समझो कि फिजिकल होगा पहले, फिजिकल होने के बाद, ठीक है, फिजिकल होगा उससे पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा। ये देखना, ये जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन फिजिकल से पहले हो जाता है, ठीक है, या कभी कभी बाद में भी लेते हैं, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी आप लोग को उसी दिन चलते हैं। अब आप लोग का फिजिकल हो गया, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया, ये जो पास कर लेते हैं फिर उनको मौका मिलता है मेरे भाई आगे बढ़ने का। और आगे आप लोग का होता है मेरे भाई क्या चीज़ होता है यहाँ पर एडेबिलिटी टेस्ट वन और ये होता है एडेबिलिटी टेस्ट टू होता है। वन के अंदर आप लोग यहाँ पर देखोगे तो एक होता है जीडी होता है और एक दूसरे में होता है एसआरटी होता है, ठीक है, यानी कि सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट होता है जिसमें कि 45 क्वेश्चन आप लोग से पूछे जाते हैं। और जीडी यानी कि ग्रुप डिस्कशन होते हैं जिसमें कि आप लोग को English में कुछ टॉपिक दिया जाता है और उस पर बात करने होते हैं English में, ठीक है। तो वो चीज़ आप लोग को पास करना होता है। लेकिन इस बार से क्या किया गया है, ये जो एडेबिलिटी टेस्ट टू जिसमें कि एसआरटी आता था इसको एयरफोर्स ने हटा दिया है, इसको हटा दिया, सिर्फ और सिर्फ एक ये रखा है। तो ये एक बहुत बड़ा बदलाव हुआ है और जहां तक कि कैंडिडेट को बहुत ज़्यादा राहत मिलेंगे मेरे भाई। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एसआरटी को हटाने के बाद। अब जीडी है मेरे भाई, जीडी तो English में ग्रुप डिस्कशन करना ही ये रखा गया, लेकिन इसको हटा दिया गया, ठीक है। तो मैं बोला कि एक बहुत बड़ी बदलाव हुआ इस बार के भर्ती प्रक्रिया में, वो क्या हुआ था, एसआरटी को हटा दिया गया, ठीक है, लेकिन जीडी को नहीं हटाया गया, जीडी अभी भी है, ठीक है। अब यहाँ पर हो गया कि ये चीज़ क्लियर होने के बाद जो एसआरटी जीडी, एसआरटी तो हट गया, जीडी क्लियर कर लेते हो, उसके बाद आप लोग का मेडिकल एग्जामिनेशन चलता है, ठीक है। मेडिकल एग्जामिनेशन में क्या होता है, सिंपल आप लोग समझो कि आप लोग मेडिकल क्लियर कर लेते हो, ठीक है, मेडिकल क्लियर कर लेते हो ना, तो आप लोग को एक ग्रीन कार्ड दिया जाता है, ठीक है। क्या क्या है, अगर आप लोग का मेडिकल में कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर पूरा फिट हो तो आप लोग को एक ग्रीन कार्ड मिलता है, ठीक है। ग्रीन कार्ड मिल गया, इसका मतलब ये नहीं कि ज्वाइनिंग लेटर आपको मिल गया, बस हाँ कि ये इससे ये पता चलता है कि आपने मेडिकल क्लियर किया है, ठीक है। और जो मेडिकल क्लियर नहीं करते मेरे भाई उनको रेड कार्ड मिलता है, यानी कि आप बाहर हो चुके, अनफिट हो, तो ऐसे करके पता चलता है, ठीक है। तो ये होता है। तो यहाँ पे आप लोग समझ सकते हो मेरे भाई कि अगर आप लोग मेडिकल क्लियर कर लेते हो तो यहाँ पे आप लोग का फेज टू के अंदर फिजिकल हो गया, यहाँ पर जीडी हो गया, और उसके बाद आप लोग का मेडिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। इतना चीज़ होने के बाद आप लोग को घर पे भेज दिया जाएगा। उसके बाद आता है मेरे भाई, आता है उसके बाद, इसके बाद आता है पीएसएल। ये सब कुछ यहाँ पर लिखा नहीं है, मैं समझा रहा हूँ, ठीक है। पीएसएल आता है, ठीक है। पीएसएल में होता क्या है कि आप लोग का एक नॉर्मल मेरिट लिस्ट की तरह बनते हैं मेरे, मेरे भाई, जैसे कि मेरिट लिस्ट बनते हैं ना, फाइनल मेरिट लिस्ट, वो नहीं बनेगा। पीएसएल के अंदर होता है कि आप लोग को नॉर्मल आप लोग का मेरिट लिस्ट बनता है।
तो अगर आपका पीएसएल में नाम आ जाता है तो बढ़िया है, अगर नहीं आता है तो फिर यहाँ से मतलब आप लोग का सिलेक्शन जो है रुक जाएगा, ठीक है। तो ये सब कुछ क्लियर होने के बाद, स्टेज टू क्लियर होने के बाद पीएसएल आता है, जिसको बोलते हैं हम क्या बोलते हैं मेरे भाई, प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट बोलते हैं, ठीक है, प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट बोलते हैं। इसमें भी कट ऑफ लगते हैं, ठीक है, जो भी कट ऑफ लगेगा उसको पार करते हो। उसके बाद फिर से एक फाइनल आता है पीएसएल के बाद मेरे भाई, फिर से एक आता है फाइनल, जिसको हम लोग बोलते हैं मेरे भाई क्या चीज़ बोलते हैं, इनरोलमेंट लिस्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इनरोलमेंट लिस्ट बोलते हैं। और इनरोलमेंट लिस्ट में क्या होता है, अगर आपका नाम आ गया, देखो पीएसएल में नाम आ गया तो इसका मतलब ज़रूरी नहीं कि आपका इनरोलमेंट लिस्ट में भी नाम आए, ठीक है। पीएसएल में बहुत बंदों का नाम आता है क्योंकि कट ऑफ इसमें कम लगते हैं। कभी कभी होता है कि इनरोलमेंट लिस्ट में कट ऑफ बढ़ जाता है, अगर उतना कट ऑफ नहीं तो आपका इसमें नाम नहीं आएगा। और मेन होता है मेरे नाम मेरे भाई क्या चीज़ कि इनरोलमेंट लिस्ट में आना, इनरोलमेंट लिस्ट में आएगा नाम तभी आप लोग का ज्वाइनिंग लेटर आएगा, वरना ज्वाइनिंग लेटर नहीं आने वाला है, ठीक है। तो पीएसएल आने के बाद कुछ दिन बाद क्या हो जाता है मेरे भाई, आता है इनरोलमेंट लिस्ट आता है, ठीक है। और इनरोलमेंट लिस्ट में अगर आपका नाम हो गया तो अब आपको कुछ नहीं करना है मेरे भाई, आपका जो है सिलेक्शन हो चुका है एयरफोर्स के अंदर। और अब आपको सिर्फ और सिर्फ वेट करना है क्या चीज़ के लिए मेरे भाई, ज्वाइनिंग लेटर के लिए वेट करना है। क्या चीज़ के लिए, ज्वाइनिंग लेटर के लिए वेट करना है। ज्वाइनिंग लेटर आएगा, उसमें डेट देखो कब है और उस दिन जाके आप लोग ज्वाइन कर लो। तो ये है एयरफोर्स का इस बार का सिलेक्शन प्रोसीजर पूरा मैंने आप लोग बताया, ऑनलाइन फॉर्म फिलअप से लेकर और ज्वाइनिंग लेटर तक का पूरा सफ़र आपको बताया कि कैसे कैसे क्या होता है, ठीक है। आई होप कि सब कुछ आप लोगों को समझ में आएगा। अगर अभी भी कोई डाउट है आप कमेंट सेक्शन में आस्क कर सकते हो मेरे से, मैं ज़रूर उसका रिप्लाई दूंगा। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं को ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हूँ, या टेलीग्राम पे जाके सर्च करना SG STUDY, ज्वाइन हो जाना हर अपडेट नोटिफिकेशन स्टडी मटेरियल के लिए। और मेरे भाई थोड़ा सपोर्ट करो यार, वीडियो को थोड़ा शेयर वेयर कर दिया करो, ठीक है। बाकी मिलते हैं दोस्तों एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।